Hello my dear student, कैसे हैं आप? मैं आदित्य पाल आज हाजिर हूं एक नया टॉपिक लेके, that is types of rake angle and its uses. दोस्तों, आपको इस लेक्चर के जो भी नोट्स चाहिए वो मेरे इस टेलीग्राम ग्रुप पर अवेलेबल है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हमारा आज का टॉपिक। सबसे पहले हम यहाँ पे टूल को देख लेते हैं, क्योंकि हम उसके एंगल्स की बात कर रहे हैं तो थोड़ा सा टूल को देख लेते हैं। देखिए, ये मेरा एक सिंपल टूल है जो जनरली आप शेपर या प्लेनर के अंदर यूज करते हो, और आपको यहाँ साफ दिख रहा है कि जो कटिंग एज होगी, ओके, यहाँ पे आपको साफ दिख रहा है this is what a cutting edge, जो कि आपकी कटिंग में पार्टिसिपेट करने वाला है, राइट। अगर मैं इस टूल का एक साइड व्यू बना दूं, गॉट इट, इस टूल का अगर मैं यहाँ पर ये साइड व्यू बना दूं तो ये टूल दिखेगा कैसा मेरे भाई? ये देख, ये टूल ऐसा दिखेगा, ये देख रहे हैं आप, ऐसा दिखेगा आपको। ये साइड व्यू में अगर आप देखोगे तो इस तरीके से ये टूल आपको दिखेगा। भाई ये पोर्शन जो है ऊपर का, ये आपका टूल पोस्ट में लगने वाला है, तो ऑब्वियस मैं बार-बार पूरा टूल तो बनाऊंगा नहीं। तो मैं यहां पर इस टूल का अगर सिर्फ इतना हिस्सा बना दूं, ओके, अगर इसका इतना हिस्सा बना दूं, और वो भी आप किसमें, एक प्लेन के अंदर, ये थ्री डी फिगर था, तो प्लेन में आप देख सकते हो कि ये जो टूल था जिसे हमने अभी बनाया यहां पर, उसका प्लेन में जो व्यू आया, देख सकते हैं आप, प्लेन में जो उसका व्यू आया, this is the tool, okay. और इस पॉइंट के पीछे आपने देखा कि मैंने इस ये वाला व्यू बनाया, इस पॉइंट के पीछे ये कटिंग एज है, और यहां पे यही कटिंग एज करने जा रही है इस वर्क पीस का कटिंग, गॉट इट। ये टूल अपनी एक कटिंग वेलोसिटी v से वर्क पीस की तरफ जा रहा है। तो आइए देखते हैं क्या होता है आगे। जैसे ये वर्क पीस आपका, अ, कट होता है इस टूल से, और जैसा कि आपको पता है कि ये टूल है, it is moving with a cutting velocity what, v, okay, cutting velocity what, v। आप देख रहे हो कि यहां पर एक फिनिश सरफेस प्रोड्यूस हुआ है। आप देख रहे हैं कि यहां पर आपका ये जो सरफेस है बेटा, ये सरफेस क्या है, ये आपका फिनिश सरफेस है। समझ पा रहे हैं आप, this is the finish surface. जल्दी से देख लेते हैं, this is what, finish surface, finish surface, right, finish surface, okay, क्योंकि कटने के बाद ये बना। ये आप देख रहे हो क्या है, चिप है, okay, this is what, this is the chip. ये चिप जो आपकी अपवर्ड डायरेक्शन में जा रही है, so this is what, this is chip, okay, having a velocity let's say VC, VC एक चिप वेलोसिटी है जिससे ये मूव कर रहा है। नाउ अभी आप देख रहे हो कि यहां पर चिप जो है टूल की एक फेस के ऊपर से मूव कर रहा है। दोस्तों उस फेस को हम कहते हैं रेक फेस। Got it? जी हाँ, टूल की जिस फेस से आपका चिप मूव हो वो फेस आपकी हमेशा कहलाएगी रेक फेस। Got it? मैं बात कर रहा हूं इस फेस की, समझिएगा ध्यान से। यहां पे, यहां पे मैं बात कर रहा हूं टूल के इस फेस की। That face is known as rake face. Got it? Rake face. Tool की वो फेस जो फिनिश सरफेस की तरफ है उसे हम कहते हैं flank. Got it? This is what, this is the flank. ये क्या है आपका? ये हमारा यहां पर फ्लैंक है। क्योंकि एंगल समझने से पहले आपको सरफेस समझना बहुत जरूरी है। तो समझ में आ गया, चिप टूल की जिस सरफेस से निकलती है वो रेक सरफेस कहलाती है टूल का, और टूल का वो फेस जो फिनिश सरफेस की तरफ होता है वो फ्लैंक कहलाता है। चलिए, आप यहां पे एक लाइन देख रहे हैं, ठीक है, आप यहां पर एक लाइन देख रहे हैं जो ऑलमोस्ट आपके फिनिश सरफेस के, है ना, परपेंडिकुलर है। Got it? आप देख सकते हो ये जो लाइन है ये आपके फिनिश सरफेस के क्या है, परपेंडिकुलर है। इस लाइन को, ये एक इमेजिनरी लाइन मैंने ड्रॉ करी है, इस लाइन को मैं कहूंगा कि ये एक रेफरेंस लाइन है। This line is known as reference line. Okay, reference line, ये आपका रेफरेंस लाइन कह दीजिए, आप इसको कह दीजिए नॉर्मल लाइन, नॉर्मल लाइन। अब मेरे कहने से यहां पर एक काम कर लीजिए जो कि आगे वाले, आगे आने वाले टॉपिक में आपको काफी हेल्प करने वाला है। बेटा रेफरेंस लाइन के आ, किस तरफ से टूल आपका आ रहा है, इस तरफ से आ रहा है सर। तो इस सरफेस को आप मेरे कहने से एक बार यहां पे पॉजिटिव साइन दे दीजिए, और इस साइड रेफरेंस लाइन के इस तरफ ये साइड क्या हो गई फिर ऑटोमेटिकली नेगेटिव साइड, अभी काम आएगा। अब आगे चलते हैं, आपको यहां पर रेक सरफेस क्लियर है, आपको यहां पर फ्लैंक क्लियर है। चलिए साहब, बेटा यहां आप देख रहे हो रेक एंगल्स। तो पहले अब मैं आपको अगर यहां बताऊं तो आपको पता है कि Rake Angle आपके पॉजिटिव होते हैं, नेगेटिव होते हैं, जीरो होते हैं। तो पॉजिटिव Rake Angle हम किसे कहते हैं? जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपने करना क्या है, रेफरेंस लाइन के जिस तरफ से टूल आ रहा है आपने उसको ले लिया है पॉजिटिव, उस साइड को, ये कटिंग वेलोसिटी और ये नेगेटिव, ठीक है। अब आप ये देखिए कि आपका जो रेक सरफेस है टूल का, आपका यहां पर जो रेक सरफेस है टूल का, गॉट इट, जो यहां पर आपका रेक सरफेस है टूल का, ये कितना रेक सरफेस, वो सरफेस जिससे चिप जा रही है, कितना इंक्लाइंड है आपके रेफरेंस लाइन से, इसे हम कहते हैं Rake Angle.
और क्योंकि इंक्लिनेशन आपके पॉजिटिव डायरेक्शन में है तो हमने इसको क्या कह दिया, पॉजिटिव Rake Angle. सिंपल। अब ऐसे ही आप यहां देख सकते हो कि आपका एक दूसरा टूल आपके वर्कपीस की तरफ आ रहा है और ये आपकी रेफरेंस लाइन है। रेफरेंस लाइन के जिस तरफ से आपका टूल आ रहा हो वो साइड आप पॉजिटिव ले लीजिए और ये आपने नेगेटिव ले लिया। Got it. अब आप देखिए कि जो चिप है वो टूल के रेक सरफेस से जा रहा है, बट वो जो रेक सरफेस है बेटा, वो जो रेक सरफेस है, जरा उसको ध्यान से देखिए, ये रेक सरफेस बेसिकली आपकी रेफरेंस लाइन के अलोंग ही तो है। तो मतलब यहां रेक सरफेस का रेफरेंस लाइन से इंक्लिनेशन क्या है, जीरो। तो यहां पर आपका जीरो Rake Angle है, जीरो Rake Angle है। समझ में आ गया आपको, जीरो Rake Angle है। और यहां पर क्या है, ये पॉजिटिव Rake Angle है, पॉजिटिव Rake Angle है। This is a positive rake angle. वापस से देखिए एक टूल जो कि वर्कपीस की तरफ आ रहा है कटिंग करता हुआ, okay, with a cutting velocity v, reference line के जिस तरफ से टूल आए उसे आप पॉजिटिव कर दीजिए और इस तरफ मैंने साइन कन्वेंशन नेगेटिव ले लिया। अब आप देखिए यहां पर कि जो चिप है, चिप जो है आपके टूल के रेक सरफेस से, देख रहे हैं आप, चिप जो है टूल के रेक सरफेस से इस तरह रेक सरफेस के अलोंग जा रहा है, पर वो इस तरफ है, ऐसा है। तो यहां पे आप देखिए कि रेक सरफेस का इंक्लिनेशन आपकी रेफरेंस लाइन से कितना है, तो ये आपका कहलाएगा क्या, ये आपका कहलाएगा negative rake angle. Okay guys, negative rake angle, is that clear? Simple. Now अब आप यहां पे जरा देखिएगा, मैं आपको इनिशियल स्लाइड के ऊपर लेके चलता हूं। ये मेरी स्लाइड है, ओके। यहां पर मैं आपको कुछ चीजें आपसे डिस्कस करना चाहता हूं और वो चीज क्या है बहुत ध्यान से समझिएगा। देखिए आप देख रहे हो कि ये टूल की कटिंग एज है, आप यहां पे साफ देख रहे हो, this is the cutting edge of the tool. ये टूल का क्या है, कटिंग एज है, this is the cutting edge of the tool. ये यहां पर क्या है, कटिंग एज है, दिस इज कटिंग एज। अब जरा आप ये बात देखें, गौर करें कि कटिंग एज के पीछे जो ये आपने यहां पे मटेरियल हैश किया हुआ है, ये आपकी कटिंग एज के पीछे वो मटेरियल है जो टूल को सपोर्ट कर रहा है, टूल को स्ट्रेंथ दे रहा है। तो इसे हम कहेंगे सपोर्टिंग मटेरियल, इसे हम कहेंगे supporting material. Okay, supporting, supporting material, ये क्या है बेटा, सपोर्टिंग मटेरियल है। और जितना ज्यादा टिप के पीछे ये सपोर्टिंग मटेरियल होगा, उतना ज्यादा ये टूल आपका स्ट्रांग होगा। सिंपल बात है, उतना ज्यादा इस एज को ये स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ देगा। समझ रहे हैं? स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ का मतलब समझ गए ना कि टिप इतनी आसानी से आपकी ब्रेक नहीं होगी। अब, अब आते हैं हम इसके, अ, अगर कंपेयर करें कि इन तीनों में से भाई कौन सा टूल सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट है, इन तीनों में से अगर आप कंपेयर करें तो कौन सा टूल आपका सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट है। तो आइए अब आप यहां साफ-साफ देखिए कि कटिंग एज जो कि एक पॉइंट था, कटिंग एज जो कि एक पॉइंट था, कटिंग एज जो कि एक पॉइंट था, अब इस कटिंग एज के पीछे आप जरा ये गौर फरमाइए बेटा, ये गौर फरमाइए कि इसके पीछे ये सपोर्टिंग मटेरियल है, इसके पीछे कटिंग एज के पीछे ये सपोर्टिंग मटेरियल है, कटिंग एज के पीछे ये सपोर्टिंग मटेरियल है। तो इसका मतलब यहां सपोर्टिंग मटेरियल सबसे ज्यादा कहां होगा? नेगेटिव Rake Angle पे। तो इसलिए ये टूल आपका कहलाता है स्ट्रॉन्गेस्ट टूल, ये टूल आपका कहलाता है स्ट्रॉन्गेस्ट टूल। और कटिंग एज के पीछे सबसे कम supporting material generally positive Rake Angle के अंदर पाया जाता है, जैसा आप देख रहे हो। इसलिए इन तीनों में से हम इसको कहेंगे वीकेस्ट टूल। ठीक है, हम तीनों में से इसे कहेंगे वीकेस्ट टूल। तीनों मतलब पॉजिटिव नेगेटिव जीरो में से। अब आपको सर पॉजिटिव बेचारा बीच का है, इसको देखो तो ये इसके कंपैरिजन में स्ट्रांग है, पर इसको देखो तो उसके कंपैरिजन थोड़ा कम स्ट्रांग है। क्यों? क्योंकि इसके एज के पीछे सपोर्टिंग मटेरियल क्या है, कम है। अब इसके यूजेस की बात करते हैं फटाफट। और सबसे पहले, सबसे पहले बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको समझाने जा रहा हूं बेटा, यहां पर आपका टूल इजीली कहां कट करेगा? पॉजिटिव Rake Angle में। देखिए जैसे टूल का टिप आप देख रहे हो ऐसे वर्क पीस में पेनिट्रेट कर रहा है, बराबर? आप ऐसे देख रहे होंगे वर्क पीस में से पेनिट्रेट कर रहा है। ये देखिए, अगर मैं यहां पे टूल से हिट करूंगा इस वर्क पीस को, आराम से पेनिट्रेट कर गया, मैंने कोई ज्यादा फोर्स नहीं लगाया आपके सामने, देख लीजिए। बट अगर मैं बात करता जीरो Rake Angle की या नेगेटिव Rake Angle की, जिसमें आप देख रहे हो ये जो एज है, है ना, ये जो एज पहले ऐसे थी वो ऐसे हो चुका है, ऐसे देख रहे हैं आप, जीरो में देखोगे तो ऐसे है, नेगेटिव में तो फिर और ज्यादा इस तरीके से हो जाएगा। और अगर ये इस तरीके के टूल अगर वर्क पीस को काटोगे और मैं अगर उसी फोर्स से, क्या हुआ, नहीं कट हुआ उसी फोर्स से, नहीं हुआ, मतलब नहीं हुआ, अब हुआ। समझ गए बात? तो बात बेटा इतनी सी है कि आपका यहां पर पॉजिटिव Rake Angle के अंदर जो फोर्स लगेगा वो लेस लगेगा और नेगेटिव में लगेगा वो ज्यादा लगेगा। और इसमें, इसमें जो फोर्स लगने वाला है जीरो Rake Angle में, इसके कंपैरिजन में कम, और इसके कंपैरिजन में ये टूल कटिंग फोर्स ज्यादा डिमांड करेगा। और आपने एक चीज और देखी होगी, जिस वेलोसिटी से मैंने स्ट्राइक किया था वो वेलोसिटी भी यहां पे क्या होगी, ज्यादा होगी। तो मैं नाम दे देता हूं V1, V2 और ये V3। तो बेटा यहां पर आपकी कटिंग वेलोसिटी रिक्वायर्ड, मैं ये नहीं कह रहा कम रखो या ज्यादा रखो, मैं कह रहा हूं उस वेलोसिटी पे यहां पर जो रिक्वायर्ड वेलोसिटी है, रिक्वायर्ड वेलोसिटी है वो यहां कम चाहिए और यहां ज्यादा चाहिए। तो आइए फटाफट इसको रिवाइज कर लेते हैं कि पॉजिटिव Rake Angle के अंदर आपका कटिंग फोर्स लगता है कम, अभी मैंने समझाया कटिंग फोर्स कम लगेगा तो आपका पावर कंजप्शन भी कम लगेगा क्योंकि आपके यहां रिक्वायर्ड वेलोसिटी भी कम है, और आपको पता है कि जो पावर कंजप्शन होता है वो cutting force into cutting velocity होता है। कट, रिक्वायर्ड कटिंग फोर्स कम लगा, रिक्वायर्ड कटिंग वेलोसिटी कम लगा, रिक्वायर्ड मतलब जिससे आपकी कटिंग होना स्टार्ट हो जाएगी। तो यहां पर हम इसको यूज कहां पे करें, हम इसको यूज करें ऐसी जगह जहां पे वर्क पीस आपका लो स्ट्रेंथ का है, क्योंकि भाई टूल तुम्हारा इतना स्ट्रांग नहीं है ना। वर्क पीस अगर स्ट्रांग हो गया तो उसको काटने के लिए ज्यादा फोर्स और इस टूल पे रिएक्शन भी ज्यादा आएगा और बेचारा उस रिएक्शन की वजह से ये शहीद हो सकता है। आ गई बात समझ में? यहां पर हम इसे यूज करेंगे ऐसी जगह जहां पे वर्क पीस लो स्ट्रेंथ का हो, और जनरली जो यहां पे टूल का मटेरियल होता है वो एचएसएस का होता है। और अगर मैं बात करूं नेगेटिव Rake Angle की, अभी आपने देखा भाई कटिंग फोर्स बहुत ज्यादा है, रिक्वायर्ड कटिंग वेलोसिटी भी काफी ज्यादा है यहां पर, तो आपका जो पावर कंजप्शन होगा, आपका जो यहां पे पावर कंजप्शन होगा cutting force into cutting velocity, ये भी बढ़ रहा है, ये भी बढ़ रहा है, दोनों गुणा हो रहे हैं, मल्टीप्लाई हो रहे हैं। तो यहां पर एम्पल, एम्पल का मतलब यहां पर बेटा, एम्पल का मतलब यहां पे क्या होगा, बहुत ही जबरदस्त पावर का कंजप्शन होगा। आ गई बात समझ में? इसके कंपैरिजन में यहां पे पावर कंजप्शन इतना नहीं है। हाँ, यहां पे क्योंकि आप किसको काट रहे हो, लो स्ट्रेंथ वर्क पीस को कट कर रहे हो। क्लियर है इतनी चीजें? तो नेगेटिव Rake Angle के टूल को कहां यूज करें? नेगेटिव Rake Angle के टूल को आप ऐसी जगह यूज करिए जहां पर, हाँ, जहां पर आप स्ट्रॉन्ग वर्क पीस को काट रहे हो। क्यों? क्योंकि ये टूल स्ट्रॉन्ग है। क्यों? क्योंकि इसकी एज का स्ट्रेंथ ज्यादा है। इसके एज का स्ट्रेंथ क्यों ज्यादा है? क्योंकि सपोर्टिंग मटेरियल ज्यादा है। यहां पे टूल का लाइफ भी अच्छा है, बट यहां पर अभी आपने देखा कि रिक्वायर्ड कटिंग वेलोसिटी क्या चाहिए, हाई चाहिए। आ गई बात समझ में? जनरली यहां टूल आपके सेरेमिक या कार्बाइड्स के होते हैं। Got it? तो ये था Rake Angle and its uses. अच्छा लगा हो तो प्लीज कमेंट और शेयर करें। Thank you.